दोस्तो यस बैंक की बात तो बहुत दिन के बारा जबर्दस वाल्यू में कामकाज हुआ है और जबर्दस खरीदारी के दम पे आज यहां पे स्टॉक में तेजी भी देखी है एक तरफ तो बादर में गिरावर थी और प्राइवेट सेक्टर के बैंकों में भी जबर्दस गि बन सकती है वैसे यस बैंक की बात करें तो सब कुछ बढ़िया है रिजल्ट भी ठीक है क्योंकि इस बार जो प्रॉफिट कमाया तो उसके पीछे बड़ा प्रोविजन रखा गया है और उसकी वज़ेसे कि आने वाले से में सेहत न बिगड़े यस बैंकी इसलिए प्रोवि शेरों में जिस तरह से गिरावट हो रही है उसकी वज़ेसे देखे तो पूरा मामला बिगड़ा हुआ है और इसकी वज़ेसे लगातार देखे तो बादार निगेटिव बना हुआ है और ऐसे में स्टॉक सारे नीचे आ रहे है और स्पेशली मीड कैप स्मॉल कैप में अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए एक बेल लाइक उन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मीले वीडियो पसंद आए तो लाइक शे जरू कीजिए चलो फ्रेंट्स वीडियो फ्राइडे को आमने 200 पॉइंट की तेजी देख दी लेकिन वह तेजी सिर्फ उपर के इंडेक्स में थी आप देखे तो मील क्याप में तो फ्राइडे को भी काफी बड़ी गिरावट हुई थी सभी शेरों में गिरावट थी और आज पूरे बाजार में हमने गिरावट द निप्टी PSU बैंक में 3898 के इस्तर पे 0.25% की तेजी थी यानि PSU बैंक आज थोड़ी सी तेजी दिखाने में कामियाब रहे और अगर हम निप्टी प्राइड बैंक की बात करें तो 21,168 के इस्तर पे 0.13% की गिरावट थी तो आज प्राइड सेक्टर के बैंकों में गिरा और हाई जो है वो 17 का है अंते में क्लोजिंग 16.60 पर रही जापे 0.91% की तेजी के साथ में क्लोजिंग आई है तो यह तो आप देख सेक्ट कि इंट्राडे में 17 का हमने फिर से उस तर चूने को देखा रहों को मिला यस बैंक मेंस के पीछे वज़ा है कि आज बड़े अभी भी डर के मारे शेयर बेच रहे आप इसके वर्लिम को देख सेक्टों पिछले मैंने पहले इसका नाइंटिन क्रोड का वालिम न्यमे को वालिम के इस मवांग में आप देखते हो यस बैंक नंबर दो पे था नंबर वन पे वोड़ा फोन था अब यहां पे देख सकते हो कि FI ने जम के खरिदारी की है पिछले quarter के दौरान यस बैंक के अंदर यहाँ पे अगर हम FI holding की बात करें तो quarter थरी के दौरान अगर देखे तो जो holding है वो 23.24% पर आज चुकी है जो दिसंबर के पहले अगर आप देखे तो 12.15% के आसपर थी सितंबर के quarter के दौरान और मार्च की बात के तो यह 10.97% के आसपर थी यानि लगातार आप देखे तो FI की तरप से holding बढ़ रही है और पिछले quarter के दौरान तो यह देखे तो यहां पर लिया गया Yes Bank के अंदर दोनों को एक एक सीट दी गए बोर्ट सदेश्यों के दूरूप में अगर आप यह इसकी जो holding देखे ए FI की तो लगातार आपको अच्छी तरिके से बढ़ती हूँ दिखा देखे कि मार्च quarter के दौरान देखे तो 11% के आसपर जून quarter में यह 11.4% हुई तो सेप्टमर में 12.20% हुई असी दिसम्बर में 23.20% का आज़र जबरस holding बढ़ी है और आप देख सकते हो पिछले एक साल के दौरान देखे तो स्टॉक ने 30% का पॉइंटी रिटन दिया है जिस दौरान अगर निप्टी बैंक इंडेक्स के बाद तो 14% ही हमें तेजी देखनें को मिली है फिलाल यहां पर mutual fund की holding देखे तो 0.47% के आसपा से जो काफी कम है और एक तरसे देखे देखे इस्टेबल बनी हुई है है आई से सिक्रिटी की बात करें तो उनका भी कहना है कि इस समय यस बैंक ने corporate lending को अभी इस समय कम कर लिया है और दूसरे उनका जो focus है इस समय महेंद्रा बैंक ने यहां पर एक बड़ी equity ली थी उन्होंने वहां पर थ्री यहर के लिए lock-in प्रेड के देखे और इसके बाद में यहां पर अगर आप देखे तो इनकी holding है क्या वो यहां पर थोड़ी अपनी holding रिलीज करेंगे तो वो उसके उपर भी थोड़ा आपे द profit booking भी की है और कुछ अभी बाकी है लेकिन overall देखे तो yes bank की सेहत को देखे इस समय कोई बड़ी selling pressure दिखाई नी देरे और इसी वज़े से आज देखे तो काफी बड़े fund house ने जम्न के खरिदारी की है especially एक बज़े के आज बहुत बड़ी deal हुई है जिसमें yes bank में बहुत भारी निवेस किया गया है अगर आप देखे तो सुबर 10 बज़ कर 14 मिनट पर 16.65 की price से 13,500 की एक बड़ी खरिदारी हुई फिर 12 बज़े 16.60 की price से ही आप देख सकते हो करीब 16,800 की एक और बड़ी खरि हुई पिर एक बचकर 2 मिनट पर 16.65 की price से 32,63,000 की एक और बड़ी खरिदारी हुई फिर उसके बाद एक बचकर 6 मिनट पर 16,70 की price से 18,58,000 की एक और बड़ी खरिदारी हुई उसके बाद देख सकते हो एक बजकर 22 मिनट पर 16.90 की प्राइस से करीब 18,89,000 शेरो की एक और बड़ी खरीदारी हुई उसके बाद एक बजकर 23 मिनट पर 16.95 की प्राइस से 23,83,000 शेरो की एक और बड़ी डील के मादे में से माल खरीदा गया फिर एक बज़कर 23 में पर उसी समय 17 की प्राइस से 20,67,000 की एक और बड़ी डिल हुई और इसमें भी माल खरीदा गया है फिर एक बज़कर 24 मिने पर 16,95 की प्राइस से 41,96,000 की एक और बड़ी डिल हुई तो यह तो आप देखी सकते हो कि आज बहुत बड़ी डिल के मादिम से जम के खरीदारी हुई है और काफी दिनों के बार आज बड़ी फंडाउस नहीं यहाँ पर FI की खरीदारी हो सकती है या फिर बड़े फंडा उसके हो सकती है लेकिन आज खरीदारी काफ़ी अच्छी हुए यस बैंक में जो इसार है कि आने वालस में फिर से यहां पे अच्छे बाउंस बैकी संभावरों बन सकती है और इस 17 के इस तर से स्टॉक फिर से 20 की तरब जाता हो दिखाए दिया सकता है बसरते की बाजार साथ दे वैसे अगर आब FI की बात के तो FI बाजार में अभी भी बिक्वाल बने हुए आप देखे एक फरवरी को उन्हों ने 1795 कृपीज की खरीदारी की दे लेकिन उसके बाद में स्टॉक 15.5 तक जा सकता है और तीसरा स्टॉक 15.02 का यह तभी पॉसिबल है जब बाजार में और हजार दोजार पॉइंट की किराउट तब तक वरना इसके निचे 15 के निचे जा इता आने की संभावनों बहुत कम है पॉजिटिव महौल बनेगा तो आप देख से तो 17.02 का फर्स्ट रेजिस्टेंस है इसको पार कर लिया तो 17.5 तक जाएगा और वहाँ तक पहुचका फिर 18.02 फिर से यह अटरा को पार कर सकता है तो अभी हमें wait and watch करना सकते चाहिए लेकिन मुझे लग रहा है कि yes bank इस level के मजबूत है आने वाल से यह फिर से उपर के दिप जाता हो दिखाई देगा लेकिन friend कोई भी investment करने से पहले अपने financial advisor से बाढ़ ले ले यह अपना फुद का research करें क्योंकि मैंने वीडियो आपके educational purpose के लिए ही बनाए वीडियो पसंद आए तो like से जूकिज़ और चैनल को subscribe कर दीजे Thank you friend